Hello friends, welcome to surjeetbiologytricks biology made easier. आज हम बात करेंगे strategies for enhancement and food production के Poultry breed और चिकन ब्रीड के बारे में और उनको याद करने की बहुत ही आसान ट्रिक के बारे में। तो आइए पढ़ते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं Poultry की एक्सॉटिक ब्रीड्स के बारे में जो कि हमारे देश में नहीं पाई जाती, बाहर से लाई जाती हैं। तो इनको याद करने में परेशानी होती तो मैंने बहुत आसान से ट्रिक बताई जिससे आपको सभी एक्सॉटिक ब्रीड आसानी से याद हो जाएं। तो इसका ट्रिक है, सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिकन ब्रीड्स की। तो सबसे पहले बात करेंगे अमेरिकन ब्रीड की। अमेरिकन ब्रीड को याद करने का तरीका क्या है? फौजी, फौजी, फौजी कैसे लिखेंगे हम? इंग्लिश में फौजी ऐसे लिखते हैं, फौजी पी एच डब्ल्यू फौ और जे आई जी हो गया फौजी। तो इससे क्या हो जाएगा, इस फौजी से हमारे सारे के सारे अमेरिकन ब्रीड निकल के आएंगे। तो पीस हो जाए पॉलीमाउथ रॉक, क्या हो जाएगा? पॉलीमाउथ, पॉलीमाउथ रॉक। अगला है एच, एच मतलब क्या होगा? हैम्पशायर, हैम्पशायर। फिर अगला है डब्ल्यू, डब्ल्यू से होता है वैन डॉट, वैन डॉट। जे से हो जाएगा Jersey black giant, Jersey, Jersey black giant. ठीक है दोस्तों। फिर लास्ट में आई, तो आई से होता है island red, island red, island red. तो दोस्तों ये हो गए हमारे फौजी से सारे के सारे अमेरिकन एक्सॉटिक ब्रीड। अब आगे बात करते हैं इंग्लिश एक्सॉटिक ब्रीड के बारे में। आइए बात करते हैं इंग्लिश एक्सॉटिक ब्रीड की। तो बात करते हैं इंग्लिश एक्सॉटिक ब्रीड की, ठीक है ना। तो इसका फॉर्मूला है रॉयल चैलेंज वाला सोडा। तो शॉर्टकट में क्या लिखते हैं, आरसी को क्या लिखते हैं? रॉयल चैलेंज और सोडा, भैया पीने वाले सब जानते हैं आरसी सोडा, ठीक है ना। तो आरसी सोडा को डिकोड कैसे करेंगे? आर से होता है रेड कैप, क्या होता है? जिसके ऊपर लाल टोपी लगी होती है उसे बोलते हैं रेड कैप, ठीक है, पहला मुर्गा। फिर सी से होता है कॉर्निश, कॉर्न जैसा होता है उसका ऊपर वाला, तो कॉर्निश, कॉर्निश। फिर आगे बात है एस, सोडा से एस क्या हो जाए? सुजेक्स, क्या कहते हैं? सुजेक्स बोलते हैं, सुजेक्स। फिर अगला ओ से क्या हो जाएगा? ओ से हो जाएगा ऑर्फिंगटन, ऑर्फिंगटन। डी से हो जाएगा डॉर्किंग, डी से हो जाएगा डॉर्किंग। लास्ट में ए से हो जाएगा ऑस्ट्रोलॉय, ऑस्ट्रोलॉय। तो ये सारे के सारे हो गए हमारे इंग्लिश एग्जॉटिक ब्रीड। अगली एग्जॉटिक ब्रीड है मेडिटेरेनियन, मेडिटेरेनियन। तो आपने दलाई लामा का नाम सुना होगा, तो उन्हीं के नाम से मैंने इज्जत में बना दिया लामा, लामा। तो दलाई लामा याद कर लेंगे, लिख लेंगे लामा। लामा से हमें हमारे सारे के सारे मेडिटेरेनियन ब्रीड मिल जाएंगी। तो मेडिटेरेनियन ब्रीड में एल से क्या हो जाएगा, एल से हो जाएगा लेगहॉर्न। फिर ए से क्या हो जाएगा, एंकोना, ए से हो जाएगा एंकोना। फिर एम से क्या हो जाएगा, एम से हो जाएगा मिनोरिया। फिर लास्ट में ए से हो जाएगा एंड्यूलेजियन, एंड्यूलेजियन। दोस्तों कहीं जाइएगा नहीं, मैं अभी आपको एक तरीका बता रहा हूँ। ये सब अगर नहीं याद हो रहे हैं तो एक छोटा सा तरीका बता दे रहा हूँ जिससे सारे के सारे आपके कोर्स वाले याद हो जाएंगे एग्जॉटिक ब्रीड। तो आइए देखते हैं अपने कोर्स वाले एग्जॉटिक ब्रीड्स। दोस्तों पुरानी ट्रिक आपको नहीं याद हो रही हो तो यार ये याद करिए कि अमरीकी क्या होते हैं, फौजी होते हैं। तो अमेरिका के कौन है, फौजी, फौजी। और इंग्लिश कौन पसंद करते हैं, इंग्लिश अंग्रेज मतलब क्या पसंद करते हैं, रॉयल चैलेंज वाला सोडा, तो आरसी सोडा। और मेडिटेट कौन करते हैं, मेडिटेट कौन करते हैं, मेडिटेट कौन करते हैं, लामा लोग करते हैं, दलाई लामा लोग, तो ऐसे याद कर लेंगे लामा। ये थी छोटी सी ट्रिक जो कि आपके सभी क्वेश्चन सॉल्व करेगी। लेकिन अगर आप चाह रहे हैं कि मुझे सब क्वेश्चन नहीं सॉल्व करने, इतना बवाल कौन याद करेगा, मुझे काम चल जाए, मेरे 10 में से 8 क्वेश्चन 6 क्वेश्चन याद हो जाए, तो उसके लिए एक काम चलाओ एग्जॉटिक ब्रीड याद कर लीजिएगा। काम चलाओ, काम चलाओ मतलब आपका काम चल जाए बस, काम चलाओ एग्जॉटिक ब्रीड, जो लगभग पूछ लेते हैं लेकिन डीप में नहीं जाते, ठीक है ना। तो काम चलाओ करके लिख लेंगे तो इससे आपके 40 से 50% क्वेश्चन निकल आएंगे, आपको ज़्यादा डीप में नहीं याद करना पड़ेगा। क्या है ये, रऊफ लाला, आपने वो पिक्चर देखी होगी अग्निपथ, तो उसमें रऊफ लाला आता है। तो बात करते हैं रऊफ की, रऊफ लाला, रऊफ लाला को आप जानते हैं। तो रऊफ कैसे लिखेंगे, रऊफ, ये हो गया हमारा रऊफ लाला, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, ये वो नाम है जो हमारे काम आते हैं रेगुलर, जो रेगुलरली हमारी एग्जामिनेशन में पूछ लिए जाते हैं। तो आर से क्या हो जाता है, Rhode Island red, Rhode Island red. फिर डब्ल्यू से क्या हो जाएगा, वाइट लेगहॉर्न, वाइट, ये सारी एग्जॉटिक ब्रीड हैं, लेगहॉर्न। फिर पी से क्या हो जाएगा, पॉलीमाउथ रॉक, सबका नाम आपने सुना है, पॉलीमाउथ रॉक। लास्ट में क्या हो जाएगा, हैम्पशायर। तो दोस्तों ये थे हमारे सारे के सारे PoultryBreed के एक्सॉटिक ब्रीड, जो कि बहुत यूजफुल है हमारे NEET एग्जामिनेशन के लिए। दोस्तों आपको मेरी ये ट्रिक पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, subscribe करें, कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें और कोई भी ट्रिक बनानी हो तब भी कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें। धन्यवाद।